सरयू राय, यह नाम जब भी आता है, झारखंड-बिहार के दो पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा और लालू यादव के भ्रष्टाचार और उनके जेल जाने की सजा सब याद करते हैं। झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 में सरयू ने अपनी सरकार के मुख्यमंत्री रघुवर दास के खिलाफ चुनाव लड़ा है। इसके बाद सरयू राय का बागी तेवर लगातार देखा जा रहा है और अब हेमंत सोरेन पर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों पर ढाल बनकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। पूर्वी जमशेदपुर में दूसरे चरण का चुनाव खत्म होने के बाद सरयू राय हेमंत सोरेन और झारखंड मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवारों के लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। तीसरे और चौथे चरण के चुनाव खत्म होने के बाद अब वह अंतिम चरण के चुनाव प्रचार में अपनी पूरी ताकत लगा दी है। सरयू राय अब तक संताल में हेमंत के लिए कई चुनावी सभाएं की है। इस दौरान सरयू राय हेमंत सोरेन के विरोधियों को मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं। चुनावी मैदान में सरयू हेमंत के लिए ढाल बनकर खड़े हैं। सरयू राय चुनाव प्रचार में जेएमएम नेताओं के साथ न केवल मंच साझा कर रहे हैं, बल्कि झामुमो के प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी शामिल हो रहे हैं। झामुमो द्वारा आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरयू राय हेमंत सोरेन के बचाव करते दिखे। सरयू राय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सीएनटी एसपीटी का उल्लंघन अनियमितता में आता है, न कि भ्रष्टाचार में। ये मामले अभी तक हेमंत पर साबित नहीं हुए हैं। उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन सरकार की अनियमितताओं की जांच के लिए मुख्यमंत्री ने एसआईटी बनाया। दो ढाई साल बाद एसआईटी को बंद कर दिया गया। एसआईटी ने जो रिपोर्ट दिया वह सबको पता है। सरयू राय ने मीडिया को बताया कि मेरी शिकायत पर बिजली विभाग में गड़बड़ी की जांच के लिए अनिल पाल्टा की अध्यक्षता में एसआईटी बनी थी। जांच के बाद उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताया कि धड़ल्ले से कैसे बिजली चोरी हो रही है। जमशेदपुर के आसपास खूब बिजली चोरी हो रही है। सरयू राय ने कहा कि मैंने नाम देकर बताया कि कौन बिजली चोरी कर रहा है। मीटर की जांच कराने को कहा, लेकिन आज तक नहीं हुआ। साढ़े आठ सौ करोड़ के टेंडर में गड़बड़ी भी हुई। इसके पीछे कौन है, इस सवाल को आगे भी ले जाएंगे। उन्होंने कहा कि इन सब गड़बड़ियों को लेकर मैंने मुख्यमंत्री से भी मुलाकात की थी और सबूत के साथ अपनी बात रखी थी। सरयू ने बताया कि मैंने सीएम से मिलकर कहा कि आपका खान विभाग है, आपके इस विभाग में 1 अप्रैल 2017 से 31 दिसंबर 2017 तक धड़ल्ले से अवैध खनन हो रही है।
रघुवर सरकार के मंत्री रहे सरयू राय ने विधानसभा चुनाव में भाजपा से टिकट नहीं मिलने के बाद अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ चुनाव लड़ा है। सरयू की यह लड़ाई झारखंड की राजनीति में कहां तक पहुंचती है, यह आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा।